दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे fan code E C S T ten match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा S S T versus J C C के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप चॉइस इलेवन ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो चॉइस इलेवन ऐप आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में आपके पास जिया का ऑप्शन है, बट भाई इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है, लगभग नंबर आठ नौ पे बैटिंग करेंगे तो इनको तो आप स्किप करके चल सकते हो। यहाँ से आपके पास हरिंदर का एक अच्छा ऑप्शन है, नंबर चार पे बैटिंग करेंगे प्लस विकेट कीपर है तो कैचेस वगैरह भी पकड़ के दे देंगे। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, बत्तीस रन इन्होंने करे, उससे पहले पैंतीस रन करे, फिर इन्होंने इक्कीस रन करे, दोस्तों पचपन रन करे। लास्ट चार मैचेस देखोगे काफ़ी अच्छे यहाँ पे गए, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ।
बैटिंग के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ से इमाम का आपके पास ऑप्शन है, वन डाउन नंबर तीन पे खेलेंगे। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूं, सत्रह रन इन्होंने करे थे दोस्तों, उससे पहले छः रन करे, फिर जीरो रन करे, नौ रन करे और आठ रन करे। इतना अच्छा फॉर्म नहीं चल रहा है, इसलिए मैं इनको स्किप करके चल रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर आपके पास चौधरी का एक अच्छा ऑप्शन है, उमेर चौधरी ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच में तेरह रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ सैंतीस रन करे, फिर इन्होंने चौबीस रन करे थे, इकतालीस रन करे और उन्नीस रन करे। लास्ट पाँच मैच देखोगे काफ़ी अच्छे गए, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में अगर मैं बात करूँ, एफ चौधरी का आपके पास ऑप्शन है, फरहान चौधरी आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच में पंद्रह रन करे, उससे पहले दो रन करे, फिर सेवेंटी सिक्स रन करे, फिर सात रन करे और चौबीस रन करे। एवरेज परफॉर्मेंस कर रहे हैं अभी तक और ओपन करेंगे इसलिए कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। दोस्तों इस मैच में जो आपके लिए ट्रम्प प्लेयर होने वाले अजीम अमीन एक ट्रम्प प्लेयर होने वाले, ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट में छब्बीस रन करे, उससे पहले जीरो रन करे, दो रन करे, जीरो रन करे और सत्ताईस रन करे। हिट और मिस टाइप के प्लेयर है दोस्तों। इस मैच में मैं इनको लेके रिस्क ले रहा हूँ, क्योंकि देखिए टी टेन में ओपनर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो तीन मेरे यहाँ से जो है बैट्समैन रहने वाले हैं। ऑलराउंडर के बारे में बात करें, अली खान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। समीर खान जो है आपको नंबर चार पे बैटिंग करते हुए नजर आने वाले। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूं, छब्बीस रन इन्होंने करे, उससे पहले बयालीस रन करे थे, फिर चार रन करे, चौदह रन करे और सोलह रन करे। वहीं लास्ट पाँच मैचेस के बारे में बात करूं तो पाँच ही विकेट इन्होंने बॉलिंग से निकाले, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। अली के बारे में बात करें, ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में उन्नीस रन करे, उससे पहले छप्पन रन करे, फिर सात रन करे और सात रन करे। लास्ट पाँच मैच के बारे में अगर मैं बात करूँ तो छः विकेट इन्होंने अभी तक निकाले, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं टी हुसैन के बारे में बात करें, ताज हुसैन दोस्तों बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहेगा और बॉलिंग का कुछ अता पता नहीं है, इसलिए मैं इनको स्किप करके चल रहा हूँ। जैद हुसैन आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं जिनको आप इस मैच में रख सकते हैं। नंबर पाँच आपको बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। लास्ट रन में आठ रन करे, उससे पहले जीरो रन करे, फिर एक run, zero run, zero run, ये इनका परफॉर्मेंस है। लास्ट तीन मैचेस में तीन विकेट निकाले और वो तीन विकेट ही जो है सेकंड लास्ट मैच में आए थे दोस्तों। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ, बाकी कोई खास ऑप्शन नहीं है। तीन हमारे ऑलराउंडर रहने वाले। बॉलिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ, यहाँ से मोहम्मद का आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होने वाला है। विकेट टेकर बॉलर आप बोल सकते हो मोहम्मद बिलाल को। लास्ट मैच में बात करूँ, दो विकेट निकाले, उससे पहले जीरो विकेट, जीरो विकेट, फिर इन्होंने एक विकेट निकाला था और जीरो विकेट निकाले। ये इनका रिसेंट का परफॉर्मेंस रहा है। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं गदारिया के बारे में बात करें, डेथ में बॉलिंग डालते हैं, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप रख सकते हो। लास्ट में एक विकेट निकाले, उससे पहले जीरो विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले और जीरो विकेट ही इनका परफॉर्मेंस रहा है। टी हुसैन के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ से आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं जो कि नंबर छः पे बैटिंग भी करके दे देते हैं। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, चौदह रन करे, उससे पहले भी चौदह रन करे, फिर दो रन और चौदह रन।
रिसेंट में जीरो विकेट इन्होंने निकाले, फिर एक विकेट निकाला, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तो अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, शर्जील का आपके पास ऑप्शन है, नंबर पाँच पे बैटिंग करके देते हैं। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूँ, जीरो पे आउट हो गए थे दोस्तों, उससे पहले छब्बीस रन करे, फिर सेवेंटी वन करे, पैंतालीस रन करे और छः रन करे। वहीं लास्ट पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ, चार विकेट भी इन्होंने बॉलिंग से निकाले, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। ए हुसैन के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, कैसे प्लेयर है, आपको ओपन में बॉलिंग डालते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, दो विकेट इन्होंने निकाला, उससे पहले अगर मैं बात करूँ एक विकेट, फिर जीरो विकेट, फिर एक विकेट निकाले और एक विकेट, ये इनका परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों। वहीं अगर नासिर अवान के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, अगर आप इनको अपनी टीम में लेके चलना चाहते हो, नासिर अमाल के बारे में बात करूँ, लास्ट मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला, उससे पहले अगर मैं बात करूँ दोस्तों जीरो विकेट निकाले, फिर इन्होंने दो विकेट निकाला, फिर दो विकेट निकाला और जीरो विकेट, ये इनका परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों। वहीं किसी और के बारे में बात करूँ इस मैच के लिए जो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए पिक हो सकते हैं, अगर अब्दुल हक खेलते हैं इस मैच में तो ओपन में बॉलिंग डालते हुए नजर आएंगे। लास्ट रीसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ, दो विकेट निकाले, लेकिन अच्छा कर सकते हैं, इनको ट्राई कर लीजिएगा। फिलहाल अगर मैं यहाँ से बात करूँ जिनको अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ तो नासिर अवान चार मेरे बॉलर रहने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, अली खान का एक अच्छा ऑप्शन है, अली सैद को आप कर सकते हैं। वहीं यहाँ से अगर मैं बात करूँ शर्जील तीन आपके पास एक अच्छे ऑप्शन है। फिलहाल अली खान मेरे कैप्टन रहेंगे, शर्जील वाइस कैप्टन। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप चॉइस इलेवन ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो चॉइस इलेवन ऐप आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन चॉइस इलेवन ऐप को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और चॉइस इलेवन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।